क्या दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों RSM SSB lab assistant भर्ती 2022 को लेकर आप सबके लिए समय की बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। राजस्थान lab Assistant भर्ती के दोस्तों रिजल्ट को जारी करने को लेकर लाखों विद्यार्थी इंतजार कर रहे हैं। साइंस का रिजल्ट आना बाकी है दोस्तों, और आज आपका lab Assistant का साइंस का रिजल्ट जारी करने को लेकर आप सबके लिए खुशखबरी है। दुगना छात्रों को इसमें पास किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आठ सौ सैंतालीस पोस्ट है साइंस में। होम साइंस और ज्योग्राफी का रिजल्ट पहले ही आ चुका है। इसके डबल छात्र यानी कि लगभग आठ सौ और सत्रह सौ के आसपास छात्रों को पास किया जाएगा। डबल छात्र पास होंगे तो कट ऑफ भी आपकी डबल रहेगी, और डबल कट ऑफ रहने से दोस्तों कट ऑफ में गिरावट आपको देखने को मिलेगी। चार सौ नंबर में से आपकी कट ऑफ बनेगी। होम साइंस और ज्योग्राफी की तीन सौ नंबर में से बनी थी, क्योंकि दोस्तों वहाँ पर जो पेपर आया था दोस्तों वो एक ही आया था, डेढ़ सौ क्वेश्चन आए थे तीन सौ नंबर के। लेकिन यहाँ पर आपके दो पेपर हुए थे, सौ सौ क्वेश्चन आए थे, दो सौ अंक के, इस प्रकार से चार सौ अंकों में से कट ऑफ बनेगी। नॉर्मलाइजेशन के भी बोनस अंक इसमें रहेंगे, क्योंकि इसकी जो एग्जाम हुई थी दोस्तों वो दो दिन हुई थी, अट्ठाईस और उनतीस जून को। तो क्या प्रोसेस रहेगा दोस्तों रिजल्ट को जारी करने को लेकर, कितने नंबर वाले छात्रों का सिलेक्शन होगा, पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। आप वीडियो को पूरा जरूर देख लेना। साथ में अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। Lab Assistant रिजल्ट से संबंधित आपको लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले चैनल पर प्रोवाइड हो जाती है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं lab Assistant में दोस्तों कितनी पोस्ट है। तो होम साइंस और ज्योग्राफी का रिजल्ट आ चुका है दोस्तों। ऑफिशियली वेबसाइट है राजस्थान स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड की, वहां से आप अपना रिजल्ट चेक कर पाओगे। Lab Assistant में दोस्तों साइंस की cut off home science geography की तुलना में अलग रहेगी, डिफरेंट रहेगी। जनरल कैटेगरी की कट ऑफ दो सौ बावन तक जाएगी, फीमेल की दो सौ चालीस तक। ये हाईएस्ट कट ऑफ है, मिनिमम इससे कम ही रहेगी, इससे ऊपर नहीं जाएगी दोस्तों। ओबीसी की दो सौ चालीस और फीमेल में दो सौ तीस कट ऑफ रहेगी। ईडब्ल्यूएस की अगर कट ऑफ की बात करें दो सौ छत्तीस, दो सौ अड़तालीस, अट्ठाईस के मध्य, एमबीसी में दो सौ बत्तीस, दो सौ तीस के मध्य, और एससी कैटेगरी में एक सौ बानवे, एक सौ अठहत्तर, एसटी में एक सौ चौरासी, एक सौ इक्यासी के मध्य कट ऑफ जाएगी। Lab Assistant का जो पेपर हुआ था दोस्तों साइंस वाले छात्रों का, उनका चार सौ अंकों का दो पेपर हुए थे, दो सौ दो सौ प्रश्नों के। इसीलिए दोस्तों यहाँ पर आपको कट ऑफ चार सौ नंबर में से देखने को मिलेगी। Lab Assistant science का जो पेपर है दोस्तों उसमें चार पॉइंट इकतीस लाख विद्यार्थियों ने एग्जाम दिया था, यानी कि चार लाख इकतीस हज़ार छात्र बैठे थे परीक्षा में। तो इस हिसाब से जो कट ऑफ है दोस्तों वो भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, आठ सौ सत्रह सौ छात्र पास होंगे चार लाख में से। तो कट ऑफ का अंदाज़ा आप खुद ही लगा सकते हो दोस्तों। और नॉर्मलाइजेशन भी किया जाएगा, क्योंकि पहले दिन का पेपर सरल था, दूसरे दिन का परीक्षा प्रश्न कठिन था, इसलिए नॉर्मलाइजेशन की मांग की जा रही है। और आज आपका बोर्ड रिजल्ट जारी कर देगा, जैसा कि दोस्तों अपडेट आ रही है। आज होम साइंस और ज्योग्राफी का रिजल्ट आने के बाद होम आज दोस्तों आपका साइंस का रिजल्ट आ जाएगा, जूनियर lab assistant science का रिजल्ट, और इसके बाद आपका तीनों पोस्ट के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया जाएगा। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए पास किए गए छात्रों की आज रोल नंबर जारी किए जाएंगे और 10 से 15 दिन के अंदर सभी छात्रों के S S O I D पर नंबर भी जारी हो जाएंगे कि आपके कितने नंबर आए जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, और जिनका सिलेक्शन हो जाएगा उनके रोल नंबर आज जारी हो जाएंगे। चार बजे तक रिजल्ट आ जाएगा दोस्तों। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद, वंदे मातरम।